हे गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आज 6 अगस्त है और आज सुबह 10 बजे जो है Redmi 9 Prime smartphone का फ्लैश सेल आया हुआ था अमेज़न के ऊपर सुबह 10 बजे और एमआई का ऑफिशियल स्टोर के ऊपर सुबह 10 बजे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या हुआ सेल एक फेक सेल था या फिर फेक सेल नहीं था। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। मेरा नाम है दीपक, स्वागत करता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। और अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर यूजर नेम Deepak Tigor है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि आज सुबह दस बजे जो है Redmi 9 Prime smartphone का फ्लैश सेल आया हुआ था अमेज़न के ऊपर सुबह दस बजे और एम आई का ऑफिशियल स्टोर के ऊपर सुबह दस बजे। तो मैं जो हूँ दस बजे से पाँच मिनट पहले जो अमेज़न के ऊपर गया था ऑर्डर करने के लिए, तो पाँच मिनट पहले जो हूँ मैं उस जगह से रिफ्रेश कर रहा था। पाँच मिनट तक कंटिन्यू जो हूँ मैं रिफ्रेश करता रहा।
जब
दस बजे तो मैं उस स्मार्टफोन पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जो है उस जगह ना ही तो बाय now का ऑप्शन दिख रहा था, ना ही तो ऐड टू कार्ट का ऑप्शन दिख रहा था। तो मुझे लगा कि अभी तक स्टॉक में नहीं आया है, तो मैं फिर से जो हूँ रिफ्रेश करने लगा। फिर कुछ सेकंड के बाद जो है उस जगह ऐड टू वाइट लिस्ट का ऑप्शन आ गया। ना ही तो उस जगह बाय now का ऑप्शन आया हुआ था, ना ही ऐड टू कार्ट का ऑप्शन आया था, सिर्फ जो है ऐड टू वाइट लिस्ट का ऑप्शन आया हुआ। तो मैं ऐड टू वाइट लिस्ट पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जो है उस जगह ना ही तो अब स्मार्टफोन शो हो रहा था और ना ही आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा था। मैं फिर से जो हूँ उस जगह से बैक आया, फिर से मैं रिफ्रेश किया, तो अभी भी जो है उस जगह ऐड टू वाइट लिस्ट ही शो हो रहा था।
तो।
तो मुझे लगा कि अभी तक स्टॉक में आया हुआ नहीं होगा, इसीलिए जो है add to white list show हो रहा है। तो मैं फिर से रिफ्रेश करने लगा, मगर फिर भी जो है उस जगह बाय now का ऑप्शन नहीं आया। दस बज के एक मिनट हो गया, फिर भी जो है वो उस जगह बाय now का ऑप्शन नहीं दिखा। तो आप समझ सकते हैं क्या उस जगह जो मैं कंटिन्यू रिफ्रेश करता रहा फिर भी जो बाय now का ऑप्शन नहीं दिखा और ना ही जो है ऐड टू कार्ट का ऑप्शन दिखा। सिर्फ जो ऑप्शन दिखा वो था add to white list. White list पे जाने के बाद जो उस जगह मैं स्मार्टफोन भी शो नहीं हो रहा था और उस जगह कोई भी ऑप्शन भी नहीं आ रहा था। तो मैं डायरेक्टली बैक आया, उस जगह फिर से किया तो ऐड टू वाइट लिस्ट का ही ऑप्शन शो हो रहा था। उस जगह जो एक बार भी जो बाय now का ऑप्शन नहीं दिखा और ना ही जो है ऐड टू कार्ट का ऑप्शन दिखा। तो गाइज यह सेल जो है एक तरह से फेक सेल ही था। तो अब आप मुझे कमेंट में जाकर बताइए कि आप ये सेल में Redmi 9 Prime smartphone को ऑर्डर कर पाए या फिर नहीं ऑर्डर कर पाए, और आपको क्या लगता है ये सेल फेक सेल था या फिर नहीं था। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो है नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूं। और अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर यूजर नाम Deepak Tigor है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उस जगह से रिप्लाई कर दूंगा। तो चलिए आज इतना ही, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।